हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं दोस्तों? Hope so you all are well and good और आपकी पढ़ाई बहुत बहुत अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज की क्लास के अंदर हम लोग बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं MOLECULAR BIOLOGY के ऊपर, यानी कि आणविक विज्ञान के ऊपर। ये एक ऐसा टॉपिक है दोस्तों जिसके ऊपर ढेर सारे क्वेश्चंस आते हैं और आज का जो ये वीडियो है वो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि ये वाला जो टॉपिक है वो नीट से लगाकर और UP TGT, PGT, LT grade, UK, Chhattisgarh, Jharkhand, right, RPSC, जितने भी स्टेट्स हैं, शायद कोई भी ऐसा स्टेट नहीं है जिसके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर यहाँ से क्वेश्चन ना आते हो। तो आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा और हर एक क्वेश्चन के पीछे कौन सा कॉन्सेप्ट लगता है उसको आप लोगों को नोटिस करना है। तो लेट्स स्टार्ट, शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, लिखा हुआ है कि डीएनए डिफर्स फ्रॉम, दोनों ही लैंग्वेज को मैंने यहाँ पर रखा है ताकि आपको जो कंफर्टेबल लगे आप उसके अंदर पढ़ सकते हैं, राइट, ताकि लैंग्वेज जो है वो आपके सक्सेस के अंदर बाधा न बने। तो जैसा जो कंफर्टेबल लगता है, मैं हिंदी इंग्लिश दोनों में ही बताऊंगा। DNA differs from RNA, DNA RNA से भिन्न होता है केवल शर्करा की प्रकृति के अंदर। शर्करा के अंदर चेंज होता है, no doubt at all. DNA के अंदर जो होती है वो डीऑक्सी राइबोज शुगर होती है और आरएनए के अंदर जो होती है वो राइबोज शुगर होती है, ठीक है। दूसरा भी देख लेते हैं, प्यूरिन्स की प्रकृति में, in the nature of purines, purines की प्रकृति के अंदर, तो दोस्तों प्यूरिन्स तो दोनों के अंदर ही सेम ही होते हैं, प्यूरिन के कारण इनमें भिन्नता नहीं होती है। प्यूरिन्स तो आप लोगों ने सुना होगा ए और जी दोनों के अंदर ही सेम होते हैं। शुगर के अंदर डिफरेंस होता है, डीएनए के अंदर डीऑक्सी राइबोज शुगर होती है, आरएनए के अंदर राइबोज शुगर होती है। तो चलो पहला वाला तो ऑप्शन हो सकता है, उसमें तो भिन्न है। थर्ड के ऊपर भी देख लेते हैं, शर्करा और पिरिमिडिन्स के अंदर, हाँ ये तो और ज़्यादा बेटर है, क्योंकि शुगर कौन सी होती है, शुगर, शुगर की बात करें तो डीएनए और आरएनए के अंदर कौन सी शुगर होती है, तो यहाँ पर डीऑक्सी राइबोज शुगर होती है और आरएनए के अंदर राइबोज शुगर होती है, ठीक है। फिर हम लोग आ जाते हैं पिरिमिडीन्स के ऊपर। पिरिमिडीन्स की यदि हम लोग बात करें तो डीएनए और आरएनए के अंदर पिरिमिडीन्स की प्रकृति में क्या चेंजेस है, तो पिरिमिडीन जो है वो यहाँ पर डीएनए के अंदर कौन सा होता है, सी और टी, पिरिमिडीन, साइटोसिन और थाइमिन, और यहाँ पर क्या होते हैं, साइटोसिन और यूरेसिल, क्योंकि आपको मालूम है कि कभी भी आरएनए के अंदर, कभी भी आरएनए के अंदर क्या नहीं होता है, थाइमीन नहीं होता है। आरएनए के अंदर थाइमीन, अ, प्रतिस्थापित हो जाता है किसके द्वारा, यूरेसिल के द्वारा, ठीक है। और प्रो-, तो कौन सा होगा सबसे बेस्ट ऑप्शन, तो अपना थर्ड होगा कि डीएनए और आरएनए के अंदर डिफरेंस है कि वो शुगर और पिरिमिडीन्स दोनों की प्रकृति के अंदर डिफरेंस है, राइट। यानी कि DNA differs from RNA in the nature of sugar and pyrimidines. DNA RNA से भिन्न होता है शर्करा व पिरिमिडीन की प्रकृति दोनों के अंदर ही। पहले वाले में केवल शर्करा दे रखी है, शुगर दे रखा है, तो उससे तो बेटर हमारे पास में थर्ड ऑप्शन है ना, क्योंकि पिरिमिडीन के अंदर भी डिफरेंस होते हैं और शुगर के अंदर भी डिफरेंस होते हैं। तो दोस्तों शुगर और पिरिमिडीन के बिहाफ के ऊपर हम डीएनए और आरएनए को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो पहला जो क्वेश्चन है उसका आंसर कौन सा होगा, थर्ड होगा। I hope so आप लोगों को ये क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। थाइमीन है, देखिए दो चीज़ें होती है, एक होता है थाइमीन और एक होता है थायामीन। दोनों में फ़र्क है, दोनों को बोलते एक जैसे ही हैं, ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन दोनों में फ़र्क है कि ये जो थाइमीन होता है वो नाइट्रोजन क्षारक है जो कि डीएनए के अंदर मिलता है। ये क्या है, डीएनए के अंदर मिलने वाला नाइट्रोजन क्षारक है। ये दोस्तों नाइट्रोजन बेस है। और थायमीन जो है वो क्या है, एक विटामिन है। थायमीन, ये थायमीन है, ये थायमीन है। कई बार लिखते हुए बच्चे गलती कर देते हैं। तो थायमीन क्या है ये पूछा गया है। Thymine, T H Y M I N E, thymine क्या है? क्या थायमीन एक एंजाइम है? क्या थायमीन एक विटामिन है? नहीं, विटामिन तो नहीं हो सकता है। यदि विटामिन होता तो स्पेलिंग दे रखी होती थायामीन। ये थायमीन है, यहाँ पर क्या है, थायामीन है, तो ये भी नहीं हो सकता है, ये एंजाइम तो है नहीं। क्या ये पिरिमिडीन है? तो पिरिमिडीन कौन-कौन से होते हैं? पिरिमिडीन क्षार यानी कि पिरिमिडीन बेस कौन-कौन से होते हैं डीएनए के अंदर? तो डीएनए के अंदर एक तो कौन सा होता है, साइटोसिन होता है, और एक कौन सा होता है, थाइमीन होता है, थाइमीन और साइटोसिन होता है, ठीक है ना, साइटोसिन और thymine. Thymine is represented by T. तो क्या थाइमीन एक पिरिमिडीन है? प्यूरिन, प्यूरिन तो हो ही नहीं सकता है। प्यूरिन इसलिए नहीं हो सकता है क्योंकि प्यूरिन तो कौन-कौन से होते हैं, ए और जी, एडिनिन और ग्वानिन। एडिनिन और ग्वानिन जो होते हैं वो क्या होते हैं, प्यूरिन होते हैं। तो थाइमीन जो है वो क्या है, एक पिरिमिडीन है। थाइमीन क्या है दोस्तों, एक पिरिमिडीन है। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर होगा वो अपना क्या होगा, पिरिमिडीन होगा, ठीक है। Now RNA contains, RNA contains, RNA में पाया जाता है हेक्सोज शुगर, गलत। क्यों? क्योंकि आरएनए के अंदर तो दोस्तों कौन सी होती है, फाइव कार्बन शुगर होती है। आरएनए के अंदर हमेशा पेंटोज शुगर होती है। आरएनए के अंदर पेंटोज शुगर होती है, राइबोज शुगर होती है। आरएनए के अंदर कौन सी शुगर होती है दोस्तों, राइबो शुगर होती है, राइट। आरएनए के अंदर कौन सी शुगर होती है? राइबोज, और वो तो पेंटोज होती है, तो हेक्सोज होने का तो सवाल ही नहीं उठता है। Deoxy ribo sugar, deoxy ribo sugar तो हो ही नहीं सकती आरएनए के अंदर, क्योंकि डीऑक्सी राइबो शुगर तो डीएनए के अंदर होती है, अपने को आरएनए पूछा गया है। डेक्स्ट्रो शुगर, कभी भी डीएनए आरएनए हम पढ़ाते हैं तो कभी भी आरएनए के अंदर ऐसी कोई डेक्स्ट्रो शुगर नहीं मिलती है। लेकिन आरएनए में क्या पाई जाती है? आरएनए के अंदर क्या पाई जाती है? राइबो शुगर। यस, आरएनए के अंदर क्या होती है दोस्तों? राइबो शुगर होती है, जो कि कैसी होती है? पेंटोज होती है। राइबोज शुगर जो है वो कैसी है, मैं बना के बता देता हूँ आपको, तो आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा, राइट। यहाँ पर ओ एच, एच, यहाँ पर एच, ओ एच, यहाँ पर भी एच, ओ एच, यहाँ पर H, C H two O H. Numbering दे देते हैं, ये कार्बन है, ये सब कार्बन से हैं, तो फाइव कार्बन शुगर है, तो वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ठीक है। तो ये जो आपके सामने बनी हुई है ये राइबो शुगर है, जो कि पेंटो शुगर होती है, और ये दोस्तों किस में मिलती है? आरएनए के अंदर मिलती है। ये किस में मिलती है? आरएनए के अंदर मिलती है। तो दिस आरएनए के अंदर कौन सी शुगर है? तो राइबो शुगर है। क्लियर है मेरे ख्याल से आपको? ऑल राइट, तो आंसर कौन सा हो गया? राइबो शुगर। अब आ जाते हैं, प्यूरिन्स होते हैं, प्यूरिन्स होते हैं, प्यूरिन्स कैसे होते हैं? तो पहले प्यूरिन का स्ट्रक्चर बना देते हैं। प्यूरिन कौन कौन से होते हैं? चाहे डीएनए हो चाहे आरएनए हो, डीएनए प्लस आरएनए दोनों के अंदर ही कभी भी प्यूरिन्स के अंदर कोई फर्क नहीं है। एक एडिनिन होता है और एक ग्वेनिन होता है। मेरे ख्याल से इतना तो MOLECULAR BIOLOGY आपने पढ़ा है, तो इतना तो सभी जानते हैं कि एडिनिन और ग्वेनिन जो है वो क्या है? प्यूरिन है। तो डीएनए और आरएनए के अंदर दोनों में ही प्यूरिन जो होते हैं वो एडिनिन और ग्वेनिन होते हैं। और कैसे होते हैं तो उसका स्ट्रक्चर बना देता हूँ मैं, किस तरीके के होते हैं वो आप एक बार स्ट्रक्चर देख लो तो आपको समझने में आसानी रहेगी। यस, देखिएगा यहाँ पर सब कार्बन, ये यहाँ पर तो नाइट्रोजन है, इस पोजीशन के ऊपर नाइट्रोजन है, इस पोजीशन के ऊपर नाइट्रोजन है, इस पोजीशन पे भी नाइट्रोजन है, इस पोजीशन पे नाइट्रोजन है, और बाकी सभी पे आप देख सकते हैं यहाँ पर कार्बन है, ये कार्बन, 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 कार्बन और ये कार्बन। अब नंबरिंग देते हैं यहाँ से one two three four five six seven eight और नाइन, ठीक है। तो ये मैंने आपके सामने बनाया है, ये जो है वो क्या है? प्यूरिन का स्ट्रक्चर है। और प्यूरिन जो होते हैं वो हमेशा डबल रिंग स्ट्रक्चर होते हैं। प्यूरिन कौन से होते हैं? डबल रिंग स्ट्रक्चर होते हैं, जो कि आपके सामने बना हुआ है। तो प्यूरिन्स होते हैं सिंगल रिंग कंपाउंड्स, एक वाले यौगिक नहीं, कभी भी प्यूरिन के अंदर एक वलय तो होता ही नहीं है, दो वलय होते हैं, दो वलय यौगिक होते हैं, यस टू रिंग होते हैं, दो रिंग्स होती है। ये वाली जो रिंग है, ये वाली, इसको तो पिरिमिडिन रिंग कहते हैं, याद रखना प्यूरिन पढ़ रहे हैं लेकिन एक रिंग इसके अंदर पिरिमिडिन जैसी ही होती है, इसलिए पिरिमिडिन, और ये जो दूसरी रिंग होती है वो इमिडाजोल रिंग होती है। दूसरी वाली रिंग कौन सी होती है? इमिडाजोल रिंग होती है। सीधी श्रृंखला, कहीं पर भी सीधी श्रृंखला तो है ही नहीं, ठीक है, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो अपने पास में दो वलय वाला है ना, डबल रिंग, ठीक है, तो दो वलय यौगिक है, दो वलय यौगिक, दो वलय यौगिक, ठीक है। तो मेरे ख्याल से कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए आपको। फोर्थ का आंसर कौन सा होगा? सेकंड होगा। फोर्थ का आंसर कौन सा है? क्लियर, सेकंड है। ऑलराइट, चलो तो सेकंड पे टिक कर दिया मैंने। अब आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन स्वयं पुनरावृत्त में सक्षम है? Which of the following is capable of self replication. Replication का मतलब समझते हो? रेप्लिकेशन का मतलब है जिसमें पुनरावृत्ति होने की क्षमता हो, प्रतिकृतियन की क्षमता हो, प्रतिकृतियन की क्षमता हो, या फिर पुनरावृत्ति, या जिसके अंदर पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति की क्षमता हो। तो आपको मालूम है रेप्लिकेशन की क्षमता तो डीएनए के अंदर होती है, क्योंकि डीएनए से क्या बन सकता है? डीएनए, डीएनए से क्या बन सकता है? डीएनए। तो इनके अंदर पुनरावृत्ति की क्षमता होती है। तो निम्न में से कौन स्वयं पुनरावृत्ति में सक्षम है? एंजाइम नहीं, एंजाइम कभी भी इसमें क्षमता नहीं होती है। कार्बोहाइड्रेट का अणु नो, जल का अणु या न्यूक्लिक अम्ल, यस। तो न्यूक्लिक एसिड के अंदर ये पावर होता है। आप जानते हो न्यूक्लिक एसिड में भी कौन? डीएनए। न्यूक्लिक एसिड में भी कौन? डीएनए, जिसके अंदर की ये पावर होता है। तो डीएनए अपनी प्रतिकृति खुद बना सकता है, डीएनए से डीएनए बन सकता है। डीएनए से डीएनए का बनना ही तो क्या कहलाता है? रेप्लिकेशन, यानी कि प्रतिकृतियन। डीएनए से डीएनए का बनना ही तो रेप्लिकेशन है। तो निम्न में से कौन सा स्वयं पुनरावृत्ति दर्शाता है? तो न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड में कौन? DNA. Are you getting और नॉट? तो ये चीज़ अपने को ध्यान रखनी है। अब आ जाओ नेक्स्ट, एक nucleoside differs from a nucleotide in not having. Nucleoside nucleotide से भिन्न होता है क्योंकि उसमें नहीं होता। तो देखो न्यूक्लियोसाइड क्या होता है, पहले अपने ये यदि जान ले तो क्वेश्चन भी आ जाएगा अच्छे से। तो nucleoside is equal to nitrogen क्षार, नाइट्रोजन क्षार प्लस शर्करा, यानी कि nucleoside is equal to nitrogen base plus sugar. और न्यूक्लियोटाइड क्या होता है दोस्तों? Nucleotide is equal to nitrogen क्षार, नाइट्रोजन क्षार प्लस शर्करा यानी कि शुगर प्लस फॉस्फेट।
तो न्यूक्लियोसाइड न्यूक्लियोटाइड से भिन्न है क्योंकि उसमें क्या नहीं होता है। तो सीधी सी बात है, न्यूक्लियोसाइड में फॉस्फेट नहीं होता, न्यूक्लियोटाइड में फॉस्फेट होता है। इसमें फॉस्फेट नहीं है तो एक न्यूक्लियोसाइड न्यूक्लियोटाइड से भिन्न होता है क्योंकि उसमें क्या नहीं होता है। ये आंसर फॉस्फेट। शुगर होती है, शुगर होती है रे फॉस्फेट और शर्करा तो दोनों साथ में दे रखे हैं, फॉस्फेट और शुगर, तो शुगर तो होती है, नाइट्रोजन क्षारक। तो एक न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में यह फर्क है कि न्यूक्लियोसाइड में फॉस्फेट नहीं होता है और न्यूक्लियोटाइड में फॉस्फेट होता है। तो अपना आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट वाला। क्लियर है मेरे ख्याल से, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ते हैं। डीएनए में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं होती है। डीएनए में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड श्रृंखलाएं होती है, ये तो जानते हो सभी। डीएनए के अंदर ये क्या है? दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स है। क्या ये अनियमित होती है, डिसकंटिन्यूअस होती है? क्या ये प्रति समानांतर होती है, एंटी पैरेलल होती है? एंटी पैरेलल का मतलब समझते हो, एक का डायरेक्शन 5 प्राइम टू 3 प्राइम होता है तो दूसरे की जो पोलरिटी होती है वो 3 प्राइम टू 5 प्राइम होती है। इसको बोलते हैं एंटी पैरेलल, एक दूसरे के प्रति समानांतर होती है। अर्ध संरक्षित सेमी कंजर्वेटिव होती है, वो तो रेप्लिकेशन है, रेप्लिकेशन के लिए अपने सेमी कंजर्वेटिव बात करते हैं, अर्ध संरक्षित। और पैरेलल होती है, समानांतर होती है। तो देखो अनियमित तो नहीं होती है, सेमी कंजर्वेटिव तो रेप्लिकेशन के लिए यूज़ करते हैं, स्ट्रैंड्स के लिए थोड़ी यूज़ करते हैं। और समानांतर होती नहीं है क्योंकि एक चेन 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में चलती है, दूसरी 3 प्राइम टू 5 प्राइम है। तो डीएनए में दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन्स जो होती है दोस्तों, वो एक दूसरे के एंटी पैरेलल होती है, यानी कि प्रति समानांतर होती है। कैसी होती है? प्रति समानांतर होती है। क्लियर है? तो ये देखो, जैसे एक की जो पोलरिटी है, मानो कि ये 5 प्राइम है, है ना, तो ये इसका एंड 3 प्राइम हुआ, तो ये वाला एंड 5 प्राइम हुआ, तो ये वाला एंड क्या हुआ? 3 प्राइम हुआ। तो एक दूसरे के प्रति समानांतर होती है, एंटी पैरेलल होती है। सेवेंथ का आंसर सेकंड हो गया। अब आ जाते हैं, एक डीएनए अणु में एडिनिन और थाइमिन के मध्य कितने हाइड्रोजन बंध होते हैं? तो बड़ा सिंपल सा है, ऑलवेज रिमेंबर, एडिनिन और थाइमिन के बीच में दोस्तों डबल बॉन्ड होते हैं, हमेशा याद रखना। एडिनिन और थाइमिन के बीच में डबल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है और ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में हमेशा ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड। एडिनिन और थाइमिन के बीच में डबल बॉन्ड होता है, डबल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, और ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। तो क्या क्वेश्चन पूछा है, एक डीएनए अणु में एडिनिन व थाइमिन के मध्य कितने हाइड्रोजन बंध होते हैं? तो बड़ा साफ है, ये बता दिया यहाँ पर दो होते हैं, ठीक है। तो ऑलवेज एडिनिन और थाइमिन के बीच में, ऑलवेज एडिनिन और थाइमिन के बीच में दोस्तों, एडिनिन और थाइमिन के बीच में हमेशा कितने बॉन्ड्स होंगे? एडिनिन और थाइमिन के बीच में तो हमेशा दो बॉन्ड्स होंगे। क्लियर है, दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स होंगे। अब आ जाते हैं, DNA multiplication is also called. DNA multiplication का मतलब समझते हो? डीएनए से यदि डीएनए बन रहा है है ना। तो आप उसको रेप्लिकेशन कहो, रेप्लिकेशन कहो, है ना, जिसको कि प्रतिकृतयन कहते हैं, प्रतिकृतियन कहते हैं, ठीक है। आप उसको चाहो तो आप डीएनए मल्टीप्लिकेशन यानी कि गुणन आप कह सकते हो, है ना। तो डीएनए का मल्टीप्लिकेशन है, डीएनए से डीएनए का बनना वास्तव में क्या है, गुणन ही तो है। तो अनुवादन है, ट्रांसलेशन है, नो। ट्रांसलेशन का तो मतलब क्या होता है, प्रोटीन से, ये ट्रांसलेशन का मतलब क्या है, ट्रांसलेशन का मतलब है आरएनए से क्या बनना, प्रोटीन। आरएनए से प्रोटीन बनना, वो क्या होता है, ट्रांसलेशन होता है, अनुवाद होता है। रेप्लिकेशन यानी कि प्रतिकृतयन क्या होता है, डीएनए से डीएनए का गुणन होना, राइट। और ट्रांसडक्शन अलग चीज़ है, और ट्रांसक्रिप्शन जो, ट्रांसडक्शन तो अभी मत समझो, लंबी चौड़ी प्रक्रिया है। और ट्रांसक्रिप्शन जो होता है वो आ, क्या होता है, डीएनए से आरएनए का बनना, ठीक है। तो डीएनए मल्टीप्लिकेशन इसमें कौन सा हुआ, रेप्लिकेशन हो गया। डीएनए से डीएनए का बनना क्या है, ये रेप्लिकेशन है, ठीक है। अब आ जाते हैं, डीएनए अणु की जल में घुलनशीलता किस कारण से होती है। डीएनए अणु जल में घुलनशील होता है, उसकी घुलनशीलता का कारण क्या है। तो देखो, जो फॉस्फेट होता है दोस्तों, वो फॉस्फेट जो होता है वो सबसे बाहर की तरफ होता है। फॉस्फेट, जैसे मैं आपको डीएनए की चेन बना के बताता हूँ दो, जैसे इधर देखो, ये ऐसे होता है ना, ये डीएनए की दो चेन्स होती है ना, अरे भाई ये जो डीएनए की दोनों चेन्स होती है ऐसे, इन्हीं दो चेन्स को मैंने ऐसे बना रखा है, एक चेन इधर है, एक चेन इधर है। तो सबसे बाहर की तरफ क्या है, यदि आप सबसे बाहर की तरफ यदि देखोगे तो क्या है, फॉस्फेट है। सबसे बाहर की तरफ यदि आप देख रहे होगे तो क्या है, फॉस्फेट है। तो फॉस्फेट जो है वो जल की तरफ होता है, टूवर्ड्स वाटर होता है। फॉस्फेट किधर होता है, टूवर्ड्स वाटर होता है। इसका ये सिरा डीएनए के अंदर टूवर्ड्स वाटर होता है, तो वो क्या होता है, हाइड्रोफिलिक होता है। वाटर की तरफ जो होता है वो कैसा होता है, हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक का मतलब है दोस्तों जल स्नेही, है ना। कैसा होता है, जल स्नेही होता है, मतलब वाटर लविंग होता है, वाटर लविंग होता है। तो इसलिए डीएनए जो है वो डीएनए का अणु जल में घुलनशीलता हो, घुलनशीलता दर्शाता है। तो डीऑक्सी शर्करा के कारण दर्शाता है, नो। नाइट्रोजन क्षार के कारण, नाइट्रोजन बेस के कारण नहीं। फॉस्फेट समूह के कारण यस। तो हमेशा याद रखो फॉस्फेट सबसे बाहर की तरफ है। आप देख सकते हो दोनों चेन्स के अंदर फॉस्फेट सबसे बाहर की तरफ है, तो फॉस्फेट इज टुवर्ड्स वाटर, तो एक्वस सॉल्यूशन की तरफ होता है, तो ये हमेशा हाइड्रोफिलिक होता है, जल स्नेही होता है, वाटर लविंग होता है, और इसीलिए ये जल में घुलनशीलता दर्शाता है। तो डीएनए अणु की जल में घुलनशीलता किस कारण से है दोस्तों, फॉस्फेट ग्रुप के कारण है, है ना। किस कारण से इसमें, फॉस्फेट ग्रुप के कारण है। ऑलराइट, नाउ अब नेक्स्ट आ जाते हैं। एक चित्र दे रखा है, उसमें कोई एक केमिकल स्ट्रक्चर दे रखा है आपको, तो इस केमिकल स्ट्रक्चर को देखकर और पहचानना है कि ये क्या चीज़ है। तो पहली बात तो ये केमिकल स्ट्रक्चर न्यूक्लियोटाइड है। क्यों? क्योंकि ये जो है वो दोस्तों नाइट्रोजन बेस है, ये जो दे रखा है वो नाइट्रोजन बेस है, ये जो आपके सामने बनी हुई है वो शुगर बनी हुई है, और ये जो बना हुआ है ये क्या चीज़ है, फॉस्फेट है। फॉस्फेट यानी कि फॉस्फोरिक एसिड है, ठीक है ना, एच थ्री पी ओ फोर। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर आपको तीन फॉस्फेट दिख रहे हैं, एक, दो और तीन। तो ये बात तो तय है कि ये क्या है, ट्राइफॉस्फेट हुआ। और ये क्या है, ये एक नाइट्रोजन बेस है, और नाइट्रोजन बेस में भी ये बात तय है कि ये प्यूरिन होगा, राइट। क्यों? क्योंकि डबल रिंग स्ट्रक्चर है, डबल रिंग स्ट्रक्चर है। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि जब एक शुगर और नाइट्रोजन बेस जुड़ते हैं, शुगर और नाइट्रोजन बेस जुड़ते हैं तो न्यूक्लियोसाइड बनता है, और जब फॉस्फेट जुड़ जाता है तो न्यूक्लियोटाइड बन जाता है। तो अब चित्र में जो रासायनिक संरचना बता रखी है वो क्या है, एक ट्राई फॉस्फो, ट्राइफॉस्फेट पेप्टाइड है। क्या ये ट्राइफॉस्फेट पेप्टाइड है? कहीं पर भी पेप्टाइड बॉन्ड तो बन ही नहीं रहा है, ट्राइफॉस्फेट पेप्टाइड तो होने का सवाल नहीं। क्या एक राइबोज शुगर है? अरे भाई राइबोज शुगर तो केवल राइबोज शुगर तो है नहीं, ये तो राइट, ये तो डीऑक्सी राइबोज शुगर है, क्योंकि सेकंड पोजीशन के ऊपर एच एच है। यदि ये राइबोज शुगर होती तो सेकंड पोजीशन के ऊपर एच ओ एच होना चाहिए था, तो राइबोज शुगर तो है नहीं। ये डीऑक्सी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट या नाइट्रोजन बेस और एडिनाइन है? नहीं, क्योंकि ये तो पूरा न्यूक्लियोटाइड है ना, nitrogen base plus sugar plus phosphate तो न्यूक्लियोटाइड होता है। ये तो कह रहा है कि नाइट्रोजन क्षार और एडिनिन है, नहीं, नाइट्रोजन बेस और एडिनाइन थोड़ी है, फॉस्फेट को कौन गिनेगा, तो ये तो होगा नहीं। तो डीऑक्सी एडिनोसिन, डीऑक्सी एडिनोसिन कैसे बनता है? डीऑक्सी एडिनोसिन वास्तव में कैसे बनता है? तो adenine, adenine plus deoxyribose sugar मिलकर और क्या बनाते हैं, डीऑक्सी एडिनोसिन। और कितने फॉस्फेट जुड़े हुए हैं? तीन फॉस्फेट जुड़े हुए हैं, तो ये क्या हो जाएगा, डीऑक्सी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। डीऑक्सी एडिनोसिन क्यों? क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर है ये किसका है दोस्तों, एडिनिन का है, और ये शुगर है। शुगर कौन सी है? डीऑक्सी राइबोज है, डीऑक्सी राइबोज है, तो कौन सी हो गई, डीऑक्सी एडिनोसिन हो गया, डीऑक्सी एडिनोसिन। तो न्यूक्लियोसाइड के अंदर जब फॉस्फेट जुड़ जाता है तो वो क्या हो जाता है, that is deoxy adenosine triphosphate हो गया ये, क्योंकि यहाँ पर तीन फॉस्फेट है। तो आंसर कौन सा हो गया अपना, थर्ड। आंसर कौन सा हो गया, थर्ड। क्लियर है।
अब आ जाते हैं डीएनए और आरएनए में क्या समानता है। डीएनए और आरएनए में क्या समानता है? These are polymers of nucleotide. क्या ये न्यूक्लियोटाइड के पॉलीमर होते हैं? तो ये तो आपने हर बार हम MOLECULAR BIOLOGY की पहली क्लास में बताते हैं डीएनए और आरएनए जो हैं वो न्यूक्लियोटाइड्स के पॉलीमर्स हैं, है ना। मतलब बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड, हजारों न्यूक्लियोटाइड जुड़कर और पॉलीन्यूक्लियोटाइड बनाते हैं। और डीएनए और आरएनए क्या है? पॉलीन्यूक्लियोटाइड है। तो क्या है न्यूक्लियोटाइड के बहुलक है? हाँ है। प्रतिकृतन की क्षमता होती है, एक में होती है एक में नहीं है। डीएनए रेप्लिकेशन शो करता है। दोनों में एक सी शर्करा है? नहीं, एक में डीऑक्सी राइबोज शुगर है डीएनए के अंदर, दूसरे के अंदर राइबोज शुगर है। दोनों में एक जैसे पिरिमिडीन क्षारक होते हैं? नहीं, आरएनए के अंदर और डीएनए के अंदर फर्क होता है। पिरिमिडीन यहाँ पर सी और टी होते हैं और यहाँ पर सी और यू होते हैं, तो ये भी नहीं होगा। तो सबसे सटीक जो है वो न्यूक्लियोटाइड्स के क्या है, ये बहुलक है। They are polymers of nucleotides. ये न्यूक्लियोटाइड के क्या होते हैं? पॉलीमर होते हैं। तो पहला वाला क्लियर। एटीपी क्या है? तो एटीपी क्या है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट है। तो एडिनोसिन कैसे बनता है? एडिनोसिन कैसे बनता है? Adenine plus ribose sugar is equal to adenosine, है ना। तो एडिनोसिन क्या है? तो इसमें ये नाइट्रोजन बेस हो गया, नाइट्रोजन बेस हो गया, ये राइबोज क्या हो गई, शुगर हो गई, और ये फॉस्फेट हो गया। आप सब जानते हो nitrogen base plus sugar plus phosphate is equal to क्या होता है? न्यूक्लियोटाइड। इज इक्वल टू क्या होता है? न्यूक्लियोटाइड। ठीक है, क्या कहा मैंने? Nitrogen base plus sugar plus phosphate, nitrogen base plus sugar plus phosphate is equal to क्या है? न्यूक्लियोटाइड। तो एटीपी क्या है? क्या एक न्यूक्लियोटाइड है? हाँ है, बिल्कुल है, न्यूक्लियोटाइड है। क्या ये न्यूक्लियोसोम है? नहीं। न्यूक्लियोसाइड है? नहीं, क्योंकि फॉस्फेट भी है। क्या ये केवल अकेला प्यूरिन है? नो। तो हमेशा याद रखना एटीपी जो एनर्जी करेंसी होती है, एटीपी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, वो वास्तव में एक न्यूक्लियोटाइड है। बहुत काम आएगा, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। क्लियर? चलो आगे बढ़ेंगे। बी रूप डीएनए कुंडलन, आपको मालूम है बी फॉर्म डीएनए वॉटसन और क्रिक ने डिस्कवर किया था। वॉटसन एंड क्रिक ने जो डीएनए डिस्कवर किया था वो बी डीएनए ही था, और वो सबसे स्टेबल डीएनए होता है, सबसे स्टेबल डीएनए होता है। तो one turn of helix in B DNA is approximately, वो वन टर्न के बारे में पूछ रहा है, तो वन टर्न किसको कहते हैं? ये वाला।
तो एक टर्न जो होता है वो 34 एंगस्ट्रॉम होता है, या नैनोमीटर में वैल्यू दे रखी हो तो 3.4 एनएम, 3.4 एनएम। अब आप देख लो अपने क्वेश्चन के अंदर क्या है, एक हेलिकल टर्न की लंबाई बी डीएनए के अंदर एक कुंडलन का जो घुमाव है वो लगभग कितना होता है, कुंड मतलब ये जो घुमाव है वो ये यहाँ से यहाँ तक है ना, ये वाला। The helix in a B DNA is approximately one turn of helix, ये हेलिक्स का एक टर्न है, ये हेलिक्स का एक टर्न है, ये हेलिक्स का दोस्तों एक टर्न है, और एक कुंडली का या एक घुमाव की जो लंबाई है वो एंगस्ट्रोम में दे रखी हो तो 34 एंगस्ट्रोम और नैनोमीटर में दे रखी हो तो 3.4। अब आप देख लो कहाँ पर है आंसर, ये रहा, या तो 3.4 एनएम दे रखा होगा या नैनोमीटर में नहीं दे रखा हो तो एंगस्ट्रोम में दे रखा होगा, ठीक है। तो दोनों चीज़ों के लिए आपको तैयार रहना है, क्लियर है। अब आ जाओ, निम्नलिखित में से किसमें डीएनए नहीं होता? राइबोसोम में डीएनए होता है क्या? नहीं होता है डीएनए। केंद्रक में होता है। सूत्रकणिका माइटोकॉन्ड्रिया में भी डीएनए होता है, तो इसमें डीएनए होता है, इसमें डीएनए होता है, इसमें डीएनए होता है, इसमें नहीं होता है। तो आंसर कौन सा हुआ? क्यों? क्योंकि वो क्या पूछ रहा है आपसे, किसमें डीएनए नहीं है। तो राइबोसोम अपने को मालूम होना चाहिए, राइबोसोम में डीएनए कहां से आएगा। राइबोसोम क्या होता है, लो ये लिख देता हूं, R R N A plus protein, R R N A plus protein is equal to ribosome. Ribosome तो R R N A, ribosomal R N A और प्रोटीन का बना होता है, तो इसमें तो डीएनए होने का सवाल ही नहीं उठता है। तो हमने ऑप्ट क्या कर दिया, आंसर कौन सा हो गया हमारा, दैट इज राइबोसोम। अब ये जो क्वेश्चन है वो चारगाफ लॉ के ऊपर है। चारगाफ लॉ, चारगाफ लॉ के अंदर याद रखना हमेशा A plus G is equal to T plus C. एक ही कॉन्सेप्ट दे रहा हूं आपसे, क्वेश्चन हो जाएगा। ये 50% होना चाहिए और ये 50% होना चाहिए, ये चारगाफ रूल है, राइट। और एक और चीज याद रखनी है कि ए, ए का जो परसेंटेज है वो टी के बराबर होता है, याद रखना। Percentage of A equal to percentage of T and percentage of G is equal to percentage of, of C, ये ध्यान रखना है। अब अपने को क्वेश्चन देख लेना है। क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि राइट, मान लीजिए एक सी अर्चिन का डीएनए वो डबल स्ट्रैंडेड है और उसमें साइटोसिन अपने को दे रखा है 17%, ये दे रखा है, है ना। तो बाकी के जो परसेंटेज हैं, बाकी के जो परसेंटेज हैं, राइट, मतलब कि ए T, right, A T और जी, इनका परसेंटेज क्या होगा ये अपने को मालूम नहीं है। तो बड़ा सिंपल सा है, इसको यूज करो। Percentage of A is equal to percentage of T and percentage of G is equal to percentage of C. अपने को साइटोसिन दे रखा है, साइटोसिन दे रखा है, तो ऑटोमेटिकली अपना जी कितना हो गया, C is equal to, C is equal to G, तो ये ऑटोमेटिकली अपना निकल गया कितना, सत्रह परसेंट, बात ही खत्म। अब वैल्यूज को रखो, A plus G is equal to T plus C, fifty fifty होना चाहिए, तो अपने को जी कितना हो गया, जी सत्रह परसेंट है और अपना ये भी कितना है, सत्रह परसेंट है, तो ये दोनों मिलकर ए और जी कितना होना चाहिए, टोटल फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। तो एज्यूम कर लो ये थर्टी थ्री होगा, और यदि ए थर्टी थ्री है तो A is equal to T, तो ये भी क्या होगा, थर्टी थ्री होगा, तो ये थर्टी थ्री प्लस सेवनटीन और ये थर्टी थ्री प्लस सेवनटीन फिफ्टी हो जाएंगे। तो बताओ जी कितना होगा, सत्रह परसेंट, ऑफकोर्स जी सत्रह परसेंट होगा, जी सत्रह परसेंट होगा। ए कितना होगा, यहाँ से देख लो थर्टी परसेंट, थर्टी थ्री परसेंट, तो ये तो होने का सवाल ही नहीं, ये तो हो गया गलत। अब जी सिक्स सेवनटीन परसेंट है, है ना, और ए थर्टी थ्री परसेंट है, ए थर्टी थ्री परसेंट, ठीक है, ये रहा ए थर्टी थ्री परसेंट, तो टी भी थर्टी थ्री परसेंट होगा। अब इधर जी एट पॉइंट फाइव परसेंट, ये तो गलत हो गया, और जी थर्टी फोर परसेंट ये भी गलत हो गया। तो जी कितना है, सी अपने को सत्रह दे रखा है, तो जी बराबर सेवनटीन हो गया, क्योंकि हम जानते हैं कि percentage of G is equal to percentage of C according to Chargaff law, और ए और जी फिफ्टी परसेंट होने चाहिए, तो एज्यूम करना पड़ेगा ना, यदि ये सत्रह है तो ये थर्टी थ्री होगा, तो ए थर्टी थ्री हो गया, और यदि ए थर्टी थ्री है तो ए बराबर टी होता है, तो ए थर्टी थ्री है तो टी भी क्या हो गया, थर्टी थ्री हो गया। तो आंसर कौन सा हो गया दोस्तों, सेकंड। तो ये चारगाफ लॉ है, हमेशा ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं इसके ऊपर, मेरे ख्याल से क्लियर है। अब निम्नलिखित में से कौन सा आरएनए पर लागू नहीं होता, आरएनए पर लागू कौन सा नहीं होगा। देखो एक चीज याद रखो, चारगाफ रूल जो है वो केवल डबल स्ट्रैंडेड डीएनए पर लागू, और चारगाफ रूल आरएनए कैसा होता है, एक रज्जुकी होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड होता है, तो इस पर चारगाफ नियम लागू नहीं, चारगाफ नियम लागू नहीं। ठीक है, अब एक एक करके लेते हैं। Which of the following is not applicable to RNA? 5 prime phosphoryl and 3 prime hydroxyl end, ये तो हो सकता है। ठीक है, विषम चक्रीय नाइट्रोजन बेस, चारगाफ रूल या संपूरक बेस युग्मन, कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग, तो कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग तो यहाँ पर भी होगी। Which of the following is not applicable to RNA के ऊपर कभी भी चारगाफ लॉ लागू नहीं होता है, और हेट्रोसाइक्लिक नाइट्रोजनियस कंपाउंड्स ये भी हो सकते हैं, लेकिन चारगाफ रूल कभी भी आरएनए पर लागू नहीं होगा। चारगाफ रूल केवल और केवल applicable to double stranded DNA, RNA single stranded होता है, उसके ऊपर चारगाफ नियम लागू नहीं होगा। तो आरएनए पर कौन सा लागू नहीं है? Chargaff rule is not applicable. अब आ जाओ नेक्स्ट वाला, निम्नलिखित जैव अणु में से किसमें फॉस्फोडाइस्टर बंध होता है? फॉस्फोडाइस्टर बंध आप जानते हो, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड पहले तो क्या होता है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के बारे में जान लो पहले। एक फॉस्फेट, एक फॉस्फेट और दो शुगर के बीच में पाया जाने वाला बंध, दो शुगर के बीच पाया जाने वाला बंध यानी कि बॉन्ड फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड होता है। एक फॉस्फेट और दो शुगर के बीच में जो बॉन्ड होता है वो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड होता है। ठीक है, और फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड किस में देखने को मिलता है आपको? तो आपको ये न्यूक्लिक एसिड्स के अंदर देखने को मिलेगा, स्पेशली डीएनए के अंदर देखने को मिलेगा। तो क्या ये एक मोनोसेक्राइड, मोनोसेक्राइड इन अ पॉलीसेक्राइड है ना, मोनोसेक्राइड इन अ पॉली, एक पॉलीसेक्राइड में मोनोसेक्राइड, ये तो कुछ भी नहीं होता है। Amino acid in a polypeptide, एक पॉलीपेप्टाइड में अमीनो अम्ल उनके बीच में, अरे तो अमीनो एसिड के बीच में, अमीनो एसिड के बीच में तो पेप्टाइड बॉन्ड होगा, है ना। और न्यूक्लियोटाइड्स इन न्यूक्लिक एसिड, एक न्यूक्लिक अम्ल में न्यूक्लियोसाइड, यस, और fatty acid in diglyceride, fatty acid in diglyceride, तो ऐसा कहीं पर भी नहीं होता है। तो निम्नलिखित में से जैव अणु किसमें फॉस्फोडाइस्टर बंध होता है? तो न्यूक्लिक अम्ल में जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, है ना, न्यूक्लिक अम्ल में जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं उनके बीच में एक फॉस्फेट, न्यूक्लियोटाइड्स में भी एक फॉस्फेट और दो शुगर्स के बीच में जो होता है बॉन्ड, उसको हम क्या कह देते हैं, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड कह देते हैं। जैसे कि मैं दो चेन बना रहा हूँ, A double bond T, G triple bond C, ठीक है, यहाँ शुगर है, यहाँ शुगर है, यहाँ पर फॉस्फेट है, राइट, और यहाँ पर ये देखो, ये शुगर है, ये शुगर है और ये फॉस्फेट है। तो एक फॉस्फेट और दो शुगर के बीच में, एक फॉस्फेट और दो शुगर के बीच में ये जो बॉन्ड है, इसको हम क्या कहेंगे? फॉस्फो डाइएस्टर बॉन्ड कहेंगे, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो और ये क्या है? ये न्यूक्लियोटाइड है, nitrogen base plus sugar plus phosphate है ना। और ये क्या है? ये देखो, nitrogen base plus sugar plus phosphate. तो न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं, न्यूक्लिक अम्ल में जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं, न्यूक्लिक अम्ल में जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं वो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड के द्वारा ही तो आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? दैट इज थर्ड, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से कौन सा बहुलकी नहीं है? पॉलीमर कौन सा नहीं है? न्यूक्लिक अम्ल पॉलीमर है किसका? न्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है। प्रोटीन पॉलीमर है अमीनो एसिड का, अमीनो एसिड का। पॉलीसेकेराइड पॉलीमर है किसका? मोनोसेकेराइड का। बहुत सारी मोनोसेकेराइड शुगर मिलकर पॉलीसेकेराइड बनाती है, बहुत सारे अमीनो एसिड मिलकर प्रोटीन बनाते हैं, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड मिलकर न्यूक्लिक एसिड बनाते हैं। लेकिन lipid is not a polymer, is not a polymer. कभी भी आपने ये नहीं सुना होगा कि लिपिड के अंदर कभी कोई लिपिड किसी चीज़ का पॉलीमर है, नो। तो कौन सा बहुलकी नहीं है? तो lipid is not a polymer, lipid किसी भी तरीके का कोई भी पॉलीमर नहीं है। तो नाइनटीन का आंसर कौन सा हुआ? फोर्थ। नेक्स्ट, डीएनए एवं आरएनए दोनों में पाया जाने वाला प्यूरिन कौन सा है? देखो भाई, एक चीज मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताई थी, डीएनए प्लस आरएनए दोनों के अंदर ही प्यूरिन सेम होंगे, पिरिमिडिन अलग हो सकते हैं लेकिन प्यूरिन सेम होते हैं। कौन कौन से? एक तो एडिनिन होता है दोस्तों जिसको ए से शो करते हैं, और एक ग्वेनिन होता है जिसको कि हम जी से शो करते हैं, ए और जी। तो डीएनए और आरएनए में पाए जाने वाला प्यूरिन कौन से हैं? प्यूरिन कौन से हैं? तो एडिनिन और ग्वेनिन कहाँ पर देख लो, ये एडिनिन ये रहा और ये ग्वेनिन है। थर्ड आंसर होगा एडिनिन एंड ग्वेनिन। हमेशा याद रखना एडिनिन और ग्वेनिन, डीएनए हो चाहे आरएनए हो, कभी भी डीएनए और आरएनए के अंदर प्यूरिन सेम होते हैं, एडिनिन और ग्वेनिन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। यदि टी, वही चारगाफ लॉ के ऊपर क्वेश्चन है, चारगाफ लॉ के ऊपर क्वेश्चन है, याद रखो A plus G is equal to T plus C fifty percent होना चाहिए, पहले भी मैंने बताया है। और एक और चीज़ है, ए बराबर है ना, परसेंटेज में ए बराबर परसेंटेज टी के बराबर होता है और परसेंटेज जी का परसेंटेज सी के बराबर होता है, है ना। तो याद रखना, अब क्या दे रखा है आपको, टी दे रखा है, तो वैल्यू सब्सटीट्यूट करो, A plus G is equal to T plus C. आपको क्या दे रखा है, टी फोर्टी दे रखा है, तो ऑटोमेटिकली टी यदि फोर्टी है तो ए भी फोर्टी हो जाएगा।
और सी दे रखा है, सी कितना दे रखा है, टेन, ये टेन दे रखा है, तो C is equal to G, तो यदि ये टेन है तो ये कितना हो जाएगा, टेन, तो आंसर भी चेक हो जाएगा, ए प्लस जी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, ये फिफ्टी परसेंट, टी और सी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। तो बताओ जल्दी से, आपसे पूछा गया है कि देन जी कितना होगा, तो जी कितना हो जाएगा दोस्तों, ये रहा टेन परसेंट, ये रहा, ये जी कितना हो जाएगा टेन परसेंट, ये ऑफ कर दिया। क्लियर है या नहीं है दोस्तों, इज इट क्लियर? मेरे ख्याल से चारगाफ लॉ के ऊपर, चारगाफ रूल के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो कर लोगे, क्लियर है, राइट। सो आगे बढ़ते हैं। ये कुछ स्ट्रक्चर्स दे रखे हैं। अब ये इस तरीके के स्ट्रक्चर दोस्तों जब भी दे रखे हो ना, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको चारों के चारों स्ट्रक्चर आ ही जाएंगे। एज्यूम करो कि आप कौन कौन से स्ट्रक्चर आपने, आप समझ, आपने देखे हुए हैं, यदि वो देख लिए, चार में से दो भी आ गए, तीन भी आ गए तुमको, तो आंसर निकल आएगा। जैसे मैं आपको करके बताता हूँ। नीचे दिए गए कुछ संरचनाएं और अणुओं के अनुक्रम के सही मिलान वाले विकल्प का चयन कीजिए। नीचे दी गई कुछ संरचनाओं और अणुओं के अनुक्रम के सही मिलान वाले विकल्प का चुनिए। मतलब ये किस किस के हैं। अब यहां पर चारों को मैं इधर से चालू करता हूं। ये डबल रिंग स्ट्रक्चर है, ये जो दे रखा है, ये मान के चलता हूं कि मैं प्यूरिन होगा, ऐसे एज्यूम करते हैं प्यूरिन, क्योंकि डबल रिंग स्ट्रक्चर है। मैंने शुरुआत में भी कहा था एडिनिन और ग्वानिन जो होते हैं वो डबल रिंग स्ट्रक्चर होते हैं, राइट। तो मैंने एज्यूम कर लिया कि हाँ ये बात तय है कि ये एडिनिन और ग्वानिन हो सकता है, एज्यूम किया है मैंने। अब यहां पर ये एक फाइव कार्बन शुगर दे रखी है और ये निश्चित तौर के ऊपर राइबोज होगी। क्यों? क्योंकि मुझे मालूम है कि डीएनए और आरएनए के अंदर सेकंड पोजीशन के ऊपर फर्क होता है। ये, ये सेकंड पोजीशन के ऊपर एच ओ एच होता है, यहां पर देखो ये ओ एच है और राइबोज के अंदर ओ एच होता है यहां पर, और यदि ये डीऑक्सी राइबो शुगर होती तो यहां पर एच होता। तो मैंने दो को जान लिया, ठीक है। अब ये वाला और ये वाला, यहां पर ये देखो ये वाला स्ट्रक्चर आप कहीं पर देखना, ये वाला जो स्ट्रक्चर है आप केमिस्ट्री में भी बायोमोलिक्यूल वाले चैप्टर में देख सकते हो या बायोकेमिस्ट्री वाला सेक्शन है उसमें देख सकते हो। ये वाला जो है वो क्या है, यूरेसिल है, राइट। और ये वाली जो संरचना है वो एक बेंजीन रिंग लाइक स्ट्रक्चर हो, हो सकती है और ये किसकी हो सकती है, ग्लूकोज की हो सकती है, ठीक है। तो अब जरा देखो कौन सा, ए पे यूरेसिल है, बी के ऊपर ग्लूकोज है, सी के ऊपर राइबोज है और डी के ऊपर, तो अपना ये होना चाहिए। अब यहां पर देख लो ए के ऊपर एडिनिन है, तो एडिनिन तो हो ही नहीं सकता है पहला वाला, ये तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि ये तो सिंगल रिंग स्ट्रक्चर है, पिरिमिडिन है, वो एडिनिन डबल रिंग है तो ये होगा ही नहीं। यहां पर थर्ड वाले पे देख लो, ए पे यूरेसिल है, बी के ऊपर राइबोज है, तो ये तो है ही नहीं, यहां पर ये तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है। और सी के ऊपर जो है वो ग्लूकोज और डी के ऊपर एडिनिन, ये भी नहीं होगा क्योंकि बी के ऊपर ये राइबोज शुगर नहीं, ये बात होता है कि वो राइबोज है, ये भी नहीं होगा। ए के ऊपर एडिनिन, बी के ऊपर यूरेसिल और सी के ऊपर राइबोज और फोर्थ के ऊपर ग्लूकोज, वो ग्लूकोज थोड़ी है कोई, ये, ये तो प्यूरिन बना रखे हैं ना, तो कौन सा हो गया आंसर, फर्स्ट वाला।
तो इस तरीके से आपको जो आपने देखे हुए हैं, ये ज़रूरी नहीं कि आपने सारे के सारे स्ट्रक्चर देखे और समझे ही हों, है ना। तो थोड़ा सा एज्यूम करके भी आप चल सकते हैं। अब आ जाओ, हिस्टोन है। तो पहली बात तो मैं बता दूं कि हिस्टोन प्रोटीन जो होते हैं दोस्तों, वो हिस्टोन प्रोटीन किस में होते हैं? यूकैरियोट्स में होते हैं, डीएनए से जुड़े हुए रहते हैं, है ना, डीएनए से जुड़े हुए रहते हैं, राइट। तो हिस्टोन प्रोटीन क्या है? क्षारीय प्रोटीन होते हैं। हिस्टोन प्रोटीन क्षारीय प्रोटीन होते हैं, यानी कि बेसिक प्रोटीन होते हैं, और यूकैरियोट्स में डीएनए से एसोसिएटेड होते हैं, associated with DNA, associated with DNA. आपने सुना होगा डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन मिलाकर न्यूक्लियोसोम बनाते हैं, डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन मिलाकर न्यूक्लियोसोम बनाते हैं। तो हिस्टोन है क्या है? न्यूक्लिक अम्ल, ये कोई न्यूक्लिक एसिड है क्या? नो। डीएनए के नाइट्रोजन क्षार है? नहीं। ये यूकैरियोट्स के प्रोटीन है? हाँ। प्रोकैरियोट्स के प्रोकैरियोट्स में हिस्टोन होते ही नहीं है, प्रोकैरियोट्स में कभी भी हिस्टोन होते ही नहीं है, प्रोकैरियोट्स में कभी भी हिस्टोन नहीं होते हैं। हिस्टोन प्रोटीन केवल किस में होते हैं? यूकैरियोट्स में। तो बताओ मैंने क्या कहा, हिस्टोन प्रोटीन डीएनए से जुड़े रहते हैं यूकैरियोट्स में। तो अपना ट्वेंटी थर्ड का आंसर कौन सा हुआ? थर्ड हो गया दोस्तों। चलो आगे बढ़ते हैं। Now the process of protein synthesis is also called. Protein synthesis क्या होता है? पहली बात तो प्रोटीन सिंथेसिस के प्रोसेस को क्या कहते हैं? आरएनए से प्रोटीन का बनना, ये ट्रांसलेशन होता है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? ट्रांसलेशन, या हिंदी में कहें तो इसे अनुवाद कहते हैं। तो बस वही सिंपल क्वेश्चन पूछा है, प्रोटीन संश्लेषण की प्रक्रिया का दूसरा नाम तो अनुवादन, पारक्रमण नो, अनुवादन तथा पारक्रमण नो, अनुलेखन अनुवादन दोनों नहीं। प्रोटीन सिंथेसिस बोले तो ट्रांसलेशन, प्रोटीन सिंथेसिस बोले तो ट्रांसलेशन, अनुवाद, ठीक है। अब आ जाओ नेक्स्ट वन, निम्न में से किस कोशिकांगक में डीएनए नहीं होता? डीएनए नहीं होता। देखो न्यूक्लियस में होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर डीएनए होता है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर होता है, इन सब के अंदर क्या है? डीएनए है। अब वो पूछा है किसमें डीएनए नहीं होता है? माइटोकॉन्ड्रिया और न्यूक्लियस में तो होता है, ये तो होने से रहा। क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया में भी होता है, न्यूक्लियस एवं क्लोरोप्लास्ट में भी होता है। लाइसोसोम और डिक्टियोसोम, डिक्टियोसोम से कंफ्यूजन नहीं करना है, गोल्जी बॉडी को ही डिक्टियोसोम कहते हैं। प्लांट्स के अंदर गोल्जी बॉडी को, प्लांट्स के अंदर गोल्जी बॉडी को डिक्टियोसोम कहते हैं। तो इसमें नहीं होगा डीएनए, किसमें नहीं होगा? लाइसोसोम और डिक्टियोसोम में नहीं होता है, बाकी सबके अंदर होता है, बाकी सब में होता है। क्लियर।
अब आ जाओ, आरएनए अनुपस्थित होता है। आरएनए राइबोसोम में होता है क्या? होता है बिल्कुल। क्रोमोसोम में होता है, हाँ, डीएनए के साथ में आरएनए भी होता है, ये सीख लो। क्रोमोसोम में डीएनए के साथ में आरएनए भी होता है। साइटोप्लाज्म में तो आरएनए होता ही होता है, लेकिन प्लाज्मा लेमा में तो प्लाज्मा लेमा तो दोस्तों किसकी बनी हुई है? प्लाज्मा लेमा बनी हुई है protein plus phospholipid plus carbohydrate, इन तीन चीजों से मिलकर बनी है। बाकी प्लाज्मा लेमा बोले तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी कि सेल मेम्ब्रेन, तो यहां पर आरएनए कभी भी नहीं होता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर बेटा केवल तीन चीजें होती है, प्रोटीन, फॉस्फोलिपिड और कार्बोहाइड्रेट। प्रोटीन, फॉस्फोलिपिड और कार्बोहाइड्रेट होते हैं, उसके अंदर कभी भी आरएनए नहीं होता है। तो मेरा आंसर कौन सा हो गया? प्लाज्मा लेमा, क्योंकि इसके अंदर कभी भी याद रखो आरएनए पूरी तरीके से क्या होगा, एब्सेंट होगा, आरएनए इसमें नहीं होता है। ठीक है, अब आ जाओ नेक्स्ट, डीएनए अणु के भीतर क्या है? Total amount of purine nucleotides and pyrimidine nucleotide is not always equal, right, is not always equal. Purine तो ये तो गलत कह रहा है, हम तो ये जानते हैं कि A plus G is equal to T plus C होता है, इन दोनों का अमाउंट 50% फिक्स होता है, इन दोनों का अमाउंट 50% फिक्स होता है। ये कह रहा है कि प्यूरिन न्यूक्लियोटाइड्स और पिरिमिडिन न्यूक्लियोटाइड की सकल मात्रा सदैव एक बराबर नहीं होती है, एक बराबर होती है तो ये तो होने से रहा, एक बराबर होती है। प्यूरिन और पिरिमिडिन 50-50% होते हैं ना, ये कह रहा है नहीं होते हैं, तो ये गलत हो गया। आया समझ में? दो रज्जुक होते हैं, एक 5 प्राइम टू 3 प्राइम दिशा में समानांतर चलते हैं, गलत, समानांतर थोड़ी चलते हैं, वो तो एंटी पैरेलल चलते हैं, प्रति समानांतर चलते हैं। The proportion of adenine in relation to thymine varies with the organism. The proportion of adenine in relation to thymine varies with the organism. अरे भाई, किसी एक ऑर्गेनिज्म के अंदर हम तो ये तो जानते हैं कि वेरी कैसे करेगा, ए बराबर टी के होता है और जी बराबर सी के होता है, तो ये तो वेरी नहीं करता है, ये भी नहीं करेगा। अब there are, there are two strands which run anti parallel, एक 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में, एक 5 प्राइम टू 3 प्राइम डायरेक्शन में, और एक यहां पर ये, ये वाला, यहां पर 5 प्राइम टू 3 प्राइम और 3 प्राइम, ये 5 प्राइम टू 5 प्राइम टू 3 प्राइम और ये 3 प्राइम टू 5 प्राइम, तो दोनों एक दूसरे के एंटी पैरेलल होते हैं। तो चौथा, बिल्कुल चौथा वाला जो है वो परफेक्ट मैच होगा, ठीक है। थर्ड वाला भी नहीं होगा, क्यों? क्योंकि थर्ड वाले में वो कह रहा है कि proportion of adenine in relation to thymine varies with the organ. No, हमने कहा है चारगाफ नियम के अंदर percentage of A is equal to percentage of T, तो वेरी कैसे हुआ? और आगे बढ़ते हैं, दो सूत्रों के डीएनए न्यूक्लियोटाइड किसके द्वारा जुड़े रहते हैं? मतलब ये दो सूत्र है, है ना, तो इसके न्यूक्लियोटाइड इसके न्यूक्लियोटाइड किसके द्वारा जुड़े रहते हैं? Hydrogen bond. दो चेन्स के बीच में कौन से बॉन्ड होते हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, यहां पर हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं।
याद रखोगे कौन से बॉन्ड होते हैं भैया? हाइड्रोजन बॉन्ड। दो सूत्रों के डीएनए न्यूक्लियोटाइड किसके द्वारा जुड़े थे? हाइड्रोजन बॉन्ड के द्वारा। ये रहा, है ना। कहीं हमने डीएनए के अंदर वैन डर वाल्स फोर्स नहीं पढ़ाया, कहीं ये नहीं पढ़ाया, कहीं ये नहीं पढ़ाया। न्यूक्लियोटाइड्स किसके द्वारा जुड़े होते हैं? तो ऑफकोर्स दो सूत्रों के न्यूक्लियोटाइड। तो दो सूत्रों के न्यूक्लियोटाइड मतलब जैसे A double bond T, G triple bond C, इसी को ऐसे बनाऊं दो चेन्स को, ये शुगर शुगर, ये फॉस्फेट, ये फॉस्फेट, ये शुगर, ये शुगर, ये फॉस्फेट और ये फॉस्फेट। तो मानो कि ये एक न्यूक्लियोटाइड है, nitrogen base plus sugar plus phosphate, nitrogen base plus sugar plus phosphate. तो दोनों के बीच में कौन सा बॉन्ड हो गया बेटा? हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं हो गया क्या? ये ये कौन सा हो गया? Hydrogen bond. तो आंसर कौन सा हो गया? Hydrogen bond. क्लियर है? चलो, निम्नलिखित में से कौन से अणु बराबर केंद्र से कोशिका द्रव्य में गति करते हैं? मतलब ये एक सेल है और यहां पर मैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बना रहा हूं। ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ऐसी होती है जिसमें जगह जगह पे पोर्स होते हैं, आप जानते हो न्यूक्लियर पोर्स जिनको की कहते हैं, है ना। ये न्यूक्लियर पोर है, ये केंद्रक छिद्र है, ये केंद्रक छिद्र है, ठीक है। तो यहां से यहां पर कौन आता है? ये न्यूक्लियस है और ये साइटोप्लाज्म है। तो यहां से यहां पर एक ही चीज आती है और वो है आरएनए। आरएनए हमेशा बनता कहां पर है? न्यूक्लियस के अंदर है, लेकिन मिलता कहां पर है? साइटोप्लाज्म के अंदर। तो निम्नलिखित में से कौन सा अणु बराबर केंद्रक से कोशिका में गति करता है? Glycogen, no. RNA, yes, RNA definitely RNA जो है वो गति करता है, क्योंकि आरएनए साइटोप्लाज्म में आना इसलिए जरूरी है क्योंकि आरएनए से ही प्रोटीन बनता है और प्रोटीन सिंथेसिस साइटोप्लाज्म में होता है। तो आरएनए, कोलेस्ट्रॉल नहीं होगा और डीएनए भी नहीं होगा। क्लियर है? तो मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन क्लियर। अब आ जाते हैं डीएनए से एमआरएनए का निर्माण क्या कहलाता है? डीएनए से एमआरएनए का निर्माण, डीएनए से एमआरएनए का निर्माण मतलब डीएनए से ये जो एमआरएनए बन रहा है, मैसेंजर आरएनए बन रहा है, इसको हम क्या कहते हैं? ये चीज। तो डीएनए से एमआरएनए का बनना सबको मालूम है, ट्रांसक्रिप्शन कहलाता है, यानी कि अनुलेखन कहलाता है। क्या कहलाता है दोस्तों? अनुलेखन। तो डीएनए से एमआरएनए का निर्माण ट्रांसडक्शन कहलाता है क्या? नो। ट्रांसफॉर्मेशन नो। ट्रांसलेशन नहीं। ट्रांसक्रिप्शन यस। ट्रांसक्रिप्शन बोले तो हिंदी लिख देते हैं अनुलेखन। ट्रांसक्रिप्शन इंग्लिश नाम है और हिंदी नाम जो है वन। तो डीएनए से एमआरएनए का बनना क्या कहलाता है? अनुलेखन।
तो दोस्तों आज की क्लास में हम लोगों ने MOLECULAR BIOLOGY के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न किए हैं। हम लोग आने वाले दिनों के अंदर MOLECULAR BIOLOGY के अलावा दूसरे कई सारे टॉपिक्स जो हैं उनके ऊपर भी हम लोग बहुत सारे वीडियोस लेकर आएंगे। पूर्व में भी बहुत सारे वीडियोस जो हैं वो आप लोग देखे होंगे, हमने क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए डाल रखे हैं और आने वाले दिनों के अंदर भी हम लोग बहुत सारे प्रश्न आपके एग्जाम्स की तैयारी के लिए लेकर आएंगे। ये जो वीडियोस हैं वो हम लोग ऐसे टॉपिक्स ले रहे हैं जिनके ऊपर क्वेश्चन की प्रोबेबिलिटी बहुत बहुत ज़्यादा रहती है और हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर वहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो होप सो आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। इंतज़ार कीजिए नेक्स्ट वीडियो के लिए। Thank you.